AaoSeekho पर आपका स्वागत है। मैं हूँ आरती जादौन और इस वीडियो में मैं आपको समझाना चाहती हूँ कि आप AaoSeekho का उपयोग कैसे करें। इस वेब पोर्टल का ज्यादा से ज्यादा फायदा लेने के लिए इस वीडियो को प्लीज पूरा देखें और शांति से समझें। सबसे पहली बात तो आप ये समझें कि AaoSeekho ऑनलाइन एजुकेशन का वेब पोर्टल है, यानी इसका उद्देश्य शिक्षा है, न कि मनोरंजन। इसलिए इसके वीडियोस को न तो आधा अधूरा देखें, न ही फटाफट फिनिश करने की जल्दबाजी करें। किसी भी क्लास में, स्कूल में या कॉलेज में आप पाँच से दस घंटे पढ़ते हैं, तो AaoSeekho के एक वीडियो को पाँच से दस मिनट तो दे ही सकते हैं, ताकि आपको उसका फायदा मिले। जरूरत पड़ने पर इन प्रोग्राम्स को रिपीट करें, यानी एक बार फिर से देखें। सबसे बड़ी बात, AaoSeekho के वीडियो देखने के बाद एक्सरसाइज हल करें ताकि आपको ये मालूम पड़ सके कि आपने क्या सीखा और कितना सीखा। Exercises किए बिना आप हमारे वीडियोस का बहुत कम फायदा ले पाएंगे और Exercises के साथ 100%। Exercises के रिजल्ट भी आपको हाथों हाथ ही मिल जाते हैं और आपकी क्या गलतियां हुई हैं वो भी आपको मालूम पड़ जाता है। इसी से सुधार आता है, फायदा मिलता है, वो भी पूरा। Exercises आप तब तक नहीं हल कर सकते जब तक कि आप लॉगिन न कर लें, और लॉगिन आप तभी कर पाएंगे जब आप खुद को रजिस्टर कर चुके हों। इसलिए सबसे पहले रजिस्टर पर क्लिक करें। आपके सामने जो पेज खुलेगा उस पर अपने डिटेल्स यानी जानकारी डालें। सबसे पहले अपना ईमेल आईडी भर दें। इसके बाद पासवर्ड डालें। ध्यान रखें पासवर्ड केवल अल्फा न्यूमेरिक हो, यानी उसमें लेटर्स और नंबर्स हों। इसके बाद अन्य जानकारियां दे दें, जैसे फुल नेम, यहाँ पर अपना पूरा नाम डालें। डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से चुन लें। जेंडर वाले बॉक्स में मेल, फीमेल या अदर में से जो भी सही हो उसे सिलेक्ट कर लें। इसी तरह से अपना ऑक्यूपेशन डाल दें। बाकी भी जो जरूरी जानकारियां हैं वो दे दें।
और अब रजिस्टर पर क्लिक कर दें। अब आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है और Exercises करने के लिए आप लगभग तैयार हैं। बस एक छोटा सा काम और करें, वो है वेरिफिकेशन, यानी ये पक्का करना कि आप ही एक्सरसाइज कर रहे हैं। इसके लिए अपना ईमेल बॉक्स खोलें, उसमें AaoSeekho की तरफ से एक वेरिफिकेशन लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कर दें। बस हो गया। अब आप लॉगिन करें, ईमेल और जो पासवर्ड आपने बनाया है वो डाल दें। अब आप यहाँ ऊपर वीडियो गैलरी पर क्लिक करें और नीचे अवेलेबल कोर्सेज में से जिसकी एक्सरसाइज करनी हो उसे क्लिक करें। ये बेसिक कोर्स पर हमने क्लिक किया। यहाँ पर हमारे सामने वीडियो गैलरी खुल गई है। इनमें से जिसकी भी एक्सरसाइज आपको करना हो वो आप प्ले कर सकते हैं और अगर आगे की Exercises आप हल करना चाहते हैं तो ऊपर पेज नंबर टू या थ्री या नेक्स्ट पर क्लिक करें। वापस आने के लिए हम पेज नंबर वन पर आ गए हैं। मान लीजिए हम वीडियो नंबर टू देखना चाहते हैं, इस पर हमने क्लिक किया। यहाँ से आप इस वीडियो को प्ले कर सकते हैं और देखने के बाद इसकी Exercises अगर आपको हल करना है तो ये नीचे की तरफ Exercises दी हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कई तरह की Exercises हैं, जैसे observation test, association test, identification test और स्पेलिंग टेस्ट। मान लीजिए पहली एक्सरसाइज हम करना चाहते हैं जो है ऑब्जर्वेशन टेस्ट, तो हम इसे क्लिक here to play जहाँ लिखा है वहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं टेस्ट को करने के इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। ये एक क्विज टाइप की एक्सरसाइज है जिसमें एक प्रश्न होगा और उसके चार ऑप्शंस होंगे। उसमें से जो भी सबसे सही ऑप्शन या विकल्प आपको लगता है वो आपको चुनना है। अब इसको करने के लिए राइट हैंड साइड पर जहाँ प्ले लिखा है वहाँ क्लिक करें। ये सारे प्रश्न हैं, इसमें 10 क्वेश्चंस हैं जिनको आपको हल करना है। क्वेश्चन के नीचे ये चार ऑप्शंस आपको नजर आ रहे हैं। जो सबसे सही लगे उस बटन पर आपको क्लिक करना है।
और ये लेफ़्ट हैंड साइड पर टाइमर चलता रहेगा। अगर कभी बीच में किसी कारण से आप टेस्ट छोड़ना चाहें तो गिव अप पर क्लिक करके टेस्ट छोड़ सकते हैं। तब तक जितना भी टेस्ट आपने किया होगा, उसका स्कोर आपको मिल जाएगा। अब ये हम बता देते हैं टेस्ट कैसे करें। ये प्रश्न दिया है, जैसे पहला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में कितने स्वर होते हैं? अब इसका सही उत्तर हमको लग रहा है बारह तो ये हमने क्लिक कर दिया। इसी तरह से हर क्वेश्चन पढ़ते जाएँ और उसके लिए सही आंसर पर क्लिक करते जाएँ। ये हमने सारे प्रश्न हल कर लिए। अब सबमिट पर क्लिक कर दें। यहाँ पर एक मैसेज बॉक्स आएगा, उसमें आपसे पूछा जाएगा, क्या आप श्योर हैं कि आप सबमिट करना चाहते हैं? तो आप ओके कर दीजिए। और अगर आपको कोई डाउट हो तो कैंसिल भी कर सकते हैं। ये हमने इसको कैंसिल करके एक आंसर चेंज किया और फिर से सबमिट कर दिया। अब ओके पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। ये देखिए ऊपर ही ऊपर हमारा स्कोर आ गया है। दस में से पाँच उत्तर हमारे सही हैं। अब अगर हम बाकी के भी आंसर्स देखना चाहते हैं तो यहाँ आंसर्स पे जाएँगे। इसमें आप देख सकते हैं, जो जो उत्तर हमारे सही थे वो ग्रीन में नज़र आ रहे हैं, पर अगर हमारे उत्तर गलत थे तो वो रेड में नज़र आ रहे हैं और सही उत्तर ग्रीन में नज़र आ रहा है। वापस पीछे जाने के लिए ऊपर जो गो बैक दिया है उस पर क्लिक करें और अब वापस वीडियो पर जाने के लिए बैक टू वीडियोस पर क्लिक करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक्सरसाइज हम कर चुके हैं उसका रंग पीला है। उसे अगर फिर से करना हो तो प्ले अगेन पर क्लिक करें, नहीं तो अगली एक्सरसाइज पर क्लिक करें, जो है एसोसिएशन टेस्ट। ये फिर से इंस्ट्रक्शन का पेज खुला है, इंस्ट्रक्शंस पढ़ लें। ये मैच द कॉलम्स वाली एक्सरसाइज है जिसमें आपको जोड़ियाँ जमानी है। अब प्ले पर क्लिक करें। यहाँ पर इंस्ट्रक्शन फिर से पढ़ लें। यहाँ आपको कॉलम ए और कॉलम बी में से जोड़ियाँ जमानी है। इसमें आप कॉलम ए का पहला पॉइंट पढ़ें, जो है हिंदी स्वर। हमें पता है हिंदी स्वर होते हैं अ, आ, इ, ई, जो कि कॉलम बी में से देख करके आप उस पर क्लिक कर दें और क्लिक करके छोड़ें नहीं, उसे दबाए रखें और ड्रैग करके हिंदी स्वर के सामने ऊपर ले जाकर के फिर छोड़ दें। ये देखिए, ये जोड़ी जम गई है।
आप किसी भी उत्तर को ऊपर या नीचे कर सकते हैं। जब सारे पॉइंट्स जम जाएँ, यानी सारी जोड़ियाँ जम जाएँ, उसके बाद एक बार उसे चेक कर लें कि वो सही है या नहीं, और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दें। यह हमने चेक कर लिया, अब सबमिट पर क्लिक कर दें। यहाँ से ओके करें। ये देखिए स्कोर आ गया है। इस बार हमने छह में से पूरे छह अंक प्राप्त किए हैं। आंसर्स चाहें तो आप देख सकते हैं। वापस पीछे जाने के लिए गो बैक पर क्लिक करें और फिर से हम बैक टू वीडियो पर क्लिक करके वीडियोस पर पहुँच जाएँगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि इस बार कलर पीले की बजाय हरा हो गया है क्योंकि हमारे सारे उत्तर सही थे। अगला टेस्ट है आइडेंटिफिकेशन टेस्ट। ये यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं वो पढ़ लें और टेस्ट देने के लिए प्ले पर क्लिक करें। यहाँ ऊपर इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा कि इस टेस्ट में तीन से अधिक गलत जवाब देने पर यह टेस्ट अपने आप समाप्त हो जाएगा। यहाँ पर ये देखिए, तीन गेसेस आप गलत कर सकते हैं और यहाँ पर अपने आप आपको नंबर पता चलता जाएगा कितने गेसेस गलत हुए हैं। अब ये नीचे जो आपको बटन्स दिख रहे हैं उस पर लेटर्स लिखे हुए हैं। जिस भी लेटर पर आप क्लिक करेंगे, अगर वो सही जवाब होगा तो वो ग्रीन हो जाएगा। ये देखिए, ए हमारा सही जवाब है। अगर वो गलत हुआ तो वो लाल हो जाएगा। ये जैसे Z गलत जवाब है तो ये लाल हो गया है और साथ ही ऊपर जो रॉन्ग गेसेस रिमेनिंग है वहाँ पर अब आपको दो नजर आ रहा है, यानी दो गलत जवाब आप और दे सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। इसी तरह से आप सारे आंसर्स कर लें। ये चार उत्तर हमारे सही हो गए हैं। पाँच वाउल्स हमको ढूंढना है। ये जैसे ही हमने पाँचों किए, टेस्ट अपने आप सबमिट हो जाएगा। ये ऊपर आ गया है हमारा स्कोर पाँच में से पाँच। आप यहाँ से आंसर्स देख भी सकते हैं। जो सही जवाब है वो ग्रीन में नजर आ रहे हैं और जो गलत हैं वो रेड में नजर आ रहे हैं। वापस पीछे जाएँगे। वीडियोस पर जाने के लिए बैक टू वीडियोस पर क्लिक करें। ये देखिए, ये भी हमारे सारे उत्तर सही थे इसलिए ग्रीन है। चौथे प्रकार की एक्सरसाइज है लिस्ट टाइप की एक्सरसाइज, जैसे कि स्पेलिंग टेस्ट। इस पर क्लिक करें, यहाँ से इंस्ट्रक्शंस पढ़ लें और प्ले पर क्लिक करें।
इंस्ट्रक्शंस पढ़ने पर साफ हो जाएगा कि यहाँ पर बाईं तरफ एक लिस्ट है जिसके सामने वाले कॉलम में उत्तर अपने आप आ जाएँगे अगर आप उन्हें ऊपर दिए गए बॉक्स में टाइप करेंगे। जैसे सबसे पहले आपको लिखना है AaoSeekho. अगर आपकी स्पेलिंग सही होगी तो ये उत्तर अपने आप सामने आ जाएगा। ये देखिए, हमारी स्पेलिंग सही थी तो ये आ गया। अगर हम कोई गलती करेंगे तो वो बॉक्स में नहीं आएगा। जैसे बेसिक, बेसिक इंग्लिश अगला वर्ड है, इसकी स्पेलिंग अगर हमने गलत लिखी है तो वो सामने वाले कॉलम में नहीं आएगी। अब हमने इसको सुधार दिया, ये अपने आप वापस सामने आ गई है। इस टेस्ट की खास बात यह है कि आपको क्रम से चलना जरूरी नहीं है और न ही कैपिटल और स्मॉल लेटर्स का ध्यान रखना है। आप तो बस उत्तर टाइप करते जाइए और वो अपने आप सही जगह पर चले जाएँगे। ये देखिए, हमने अल्फाबेट और वाउल्स ये दो छोड़ दिए, कॉन्सोनेंट्स किया तो वो भी अपने आप अपनी जगह पर आ गया है। इसके लिए आपको एंटर या कोई भी दूसरा बटन दबाने की जरूरत नहीं है। ये आपको अगर टेस्ट छोड़ना है तो गिव अप पर क्लिक कर दें। अब जितने भी आंसर्स हमने सही दिए हैं उसके हिसाब से स्कोर हमको दिख जाएगा। ये छह में से चार उत्तर हमारे सही थे। और बाकी आंसर्स अगर आपको देखना है तो आंसर्स पे जाकर देख सकते हैं। ये सारे सही उत्तर यहाँ दिए हुए हैं। वापस बैक टू वीडियो पर क्लिक कर दें। यहाँ पर जो भी टेस्ट आप दे चुके हैं वो आपको अलग-अलग कलर्स में नजर आ रहे हैं। येलो का मतलब है कि अभी आपको इम्प्रूव करने की जरूरत है, आप चाहें तो इन्हें वापस से दे सकते हैं। ये तो अभी हमने किसी पर्टिकुलर वीडियो से रिलेटेड Exercises देखी। अब अगर आप केवल सारी Exercises को एक साथ देखना चाहते हैं तो ऊपर Exercises वाले टैब पर क्लिक करें। यहाँ पर देखिए, हर वीडियो से संबंधित Exercises आपको एक साथ नजर आ रही हैं। तो जिस भी वीडियो से जुड़ी हुई एक्सरसाइज आपको करना हो वो आप कर सकते हैं। तरीका वही है जो हमने आपको पहले बताया है और आगे के पेजेस की अगर एक्सरसाइज करनी हो तो ये यहाँ से आप दूसरे पेजेस पर भी जा सकते हैं।
जो Exercises आप कर चुके हैं, वो यहाँ पर भी आपको अलग अलग कलर्स में नज़र आ जाएँगी, ताकि आपको एक साथ नज़र आ जाए कौन सी Exercises आपने कर ली हैं, कौन सी Exercises इंप्रूव करने की ज़रूरत है और कौन सी Exercises नहीं की हैं। साथ ही आपको स्कोर भी दिख जाएगा। तो अब आप तैयार हो जाइए Exercises करने के लिए। All the best.